Hello friends, welcome to my channel physics boyah, I am Gopal और आज हम करेंगे chapter 9 का question number 2 question क्या है, the structure of a water molecule is shown in the figure ये water molecule का structure ये दो होड़ा जान है और ये oxygen है find the distance of the center of mass of the molecule from the center of the oxygen atom यहाँ पर अपने वो center of mass का distance find करना है from oxygen ठीक है और अपने वो distance क्या दे रहा है, इन दोनों hydrogen और oxygen के बीच में distance given है 0.96 into 10 की बाओ, minus 10 meter clear है और इन दोनों के बीच में distance क्या है वो नहीं दे रहा है बट दोनों का separation मतलब same distance के अपर है तो हम क्या करें, कि यहाँ पर पहले अपन, mass का पता कर लाता है, mass of hydrogen कितना आएगा 1 gram और oxygen का 16 gram और यहाँ पर hydrogen का वापस 1 gram ठीक है अब अपने काम करते हैं किसी एक को open reference point माल लेते हैं और फिर हम center of mass find कर लेते हैं और center of mass कहां से find करना आपने हैं, वो oxygen से तो यहाँ तो इसको open center of reference point माल है या फिर इसके along किसी line को माल लेते हैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, इसको एक काम करता हूँ, यह line joining video में में इसको मैं center माल लेता हूँ, यानि यह मेरा origin हो गया तो यह 0,0 हो गया, यह अगर 0,0 है तो यहाँ पर कही center of mass होगा, यहाँ पर कही होगा तो वो अपने हूँ find करना है, जिससे अपन distance from oxygen find कर पाएंगे तो देखाँ, अपने पास सबका mass है और यह origin है तो अब यह distance कितना है, इसका coordinate find करना है, इसका coordinate find करना है तो इसके coordinate में तो सिर्फ x आएगा, y तो 0 होगा, इसमें minus x आएगा, y 0 होगा यानि यह x, 0 होगा, यह होगा minus x, 0, right और यह क्या होगा, यह होगा अपना 0, y, right अब देखो, यह जो value x होगी और यहाँ पर minus x है, दोनों का magnitude सेम होगा तो इस x की value क्या आगी, वो find करता है, तो यह पूरा angle 104 का है, तो यह angle कितना होगा यह angle, यह angle होगा अपना 52 का, right, 52 into 52, 52 into 2, कितना होगता है, 104 यह यह 2 times होगया, तो यह 52 होगया, तो अब यह angle 52 है, तो यह अपने पास एक, यह OH दे रखा है, कितना, 0.96 into 10 की और minus 10, तो इसका मैं अगर cos component करूँ, इस लाहन का cos component, इस लाहन का cos component करूँगा, तो y आ जाएगा यह यह कितना जाएगा मेरा, 0.96 into 10 की और minus 10 का cos 52, right, यह मेरा y होगा, इसका, इस लाहन का cos component, और इसी लाहन का मैं sin component करूँगा, इसी का sin component, तो क्या जाएगा, x जाएगा, इसका sin component x होगा, तो x क्या होगा मेरा, 0.96 into 10 की और minus 10 sin 52, clear, okay, अब अपने को क्या करना है, अब अपन center of mask find करते हैं, from reference point 0,0, तो center of mask में अपने काम करते हैं, सबसे पहले axiom find करना है, x coordinate of center of mask, तो x coordinate find करेंगे हम, तो यहाँ पर m1 x1 plus m2 x2 plus m3 x3, यह होगा, अपन m1 plus m2 plus m3, यह अपना formula है, हमें काम करते हैं, इसको 1 देते हैं, इसको 2 अपने करते हैं, यह 1, 2 और 3, तो 1 का मास अपने पास है, 1 gram displacement minus x, 1 into minus x, यहाँ पर minus 1 into minus x, दूसरा क्या होगा, यह 1 into x होगा, और यह क्या होगा, यह होगा, यह होगा 16 into 0 होगा, अपन 1 plus 1 plus 16, यह answer क्या जाएदे होगा, यह x minus x, 0 और यह 0, तो इसका अंसर आजाएगा, 0, य x, 1 कितना होगा, 0 होगा, x, c, o, m होगा, 0, अब y, c, o, m देख लेते हैं, ठीक है, y coordinate of center of mass, m1, y1 plus m2, y2 plus m3, y3 upon m1 plus m2 plus m3, right, तो यहाँ पर तो m1 कितना, m1 1 kg, sorry 1 gram, or y1 0, next m1 1, sorry m2 1, और यह y2 0, इसमें क्या आएगा, यह 16 और y की value, जो भी है वो रक लेंगे, right, upon m1 plus m2, तो यह कितना आएगा, 1 plus 1 plus 16, तो यह कितना आगया, तो यह आगया 16 by 18, 16 by 18 into y, 16 by 18 into y, कितना आजाएगा, 2 से कट करो, 8 by 9 into y, 8 by 9 into y, y की value क्या है, y की value है, 0.96 into 10 की power minus 10 cos 52, right, यह आगया अपनी y coordinate, यह yCOM आगया, अब यह yCOM कहां से है, यह origin से है, और हमें क्या find करने के लिए बोला, center of mass of the molecule from the center of oxygen atom, तो यहाँ पर इसको आप subtract करो, y मैंसे यह subtract कर दो, तो y minus this, right, मेरे को क्या करना है, यह क्या है अपना, 8 by 9y, तो अपने को find क्या करना है, अपने को जो find करना है, वो है, जो find करना है उसको y लिख देता हूँ, तो y क्या है मेरा, y, sorry, मेरे को find करना है मेरे काम करता हूँ, उसको t लिख देता हूँ, अब y की value put कर दो और 1 by 9 कर दो आपका answer आजाएगा अपना answer क्या आएगा इससे answer आएगा अपना 8 by 9 तो ये 1 by 9 और इसकी value put कर दो तो 1 by 9 into 0.96 into 10 की power minus 10 cos 52 गर आपको किसी भी question का video solution चाहिए तो channel subscribe कीजिए तो जो भी question हो comment box में question number और chapter number comment कीजिए